नमस्कार, शराब घुटाला पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से BJP की सारी एजन्सीज कई रेड मार चुकी हैं, कई लोगों को गिरफतार कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेरफेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर व्रिष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई व्रिष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के में खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो अब बीजय पी मुझ समन भेज के यह मुझे बदनाम करना चाहते हैं मेरी इमानदारी पर चोट करना चाहते हैं इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि यह समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है यह मैंने इनको विस्तार से लिखके भीजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानोनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानोनी है क्या मुझे एक गैर कानोनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानोनी रोप सबसे सही संबना आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा बीजेपी का मकसद जाच करना तो ही नहीं इनका मकसद तो लोकसभवचुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभचुनाव के पहले उन्होंने मुझे संबन भेजा है क्यूं इस जाच को चलते 2 सा पहले क्यों नहीं बुलाया था मैं सीब्या में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब यह लोग ठीक लोगसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एज़रीवाल को बुला लो और उसे ग्रिफतार कर लो ताकि मैं लोगसभा चुनाव में प्रचार ना करना हूँ आज बीजेपी ब्रश्चाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम एडी और सीब्याय का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के नेताओं को त सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टी जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफा रफा कर दिये जाते हैं जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज सिसोधिया संजय सिंग और विजय ना किया अगर हमने जड़ा सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे भ्रष्टाचारी नेताओं कि तरह आज भी हम बीजेपी में शामिल हो चुके आज तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डालके और भ्रष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवाके ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जंतंत्र के लिए बहुत गलत है इस शरीर काय के कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूँ आपका साथ चाहिए